इस वीडियो में हम लोग Chemistry के बचे हुए पार्ट को हम लोग कवर करेंगे। बाकी के इसके जो शुरुआती चैप्टर्स हैं उनको मैंने पहले पार्ट में कवर कर दिया है। जो, जो लोग भी नहीं देखे हैं, एंड स्क्रीन में इस वीडियो के एंड में आपको उसकी लिंक मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, और या तो आप चैनल पर जाके प्लेलिस्ट में भी देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। यहाँ पर हम लोग सिक्स चैप्टर को ख़त्म कर चुके थे और इस वीडियो में हम लोग सेवन चैप्टर से आगे बढ़ेंगे। फिर अम्ल, भस्म और लवण, यानी कि एसिड, बेस और सॉल्ट। तो इसमें एसिड, बेस, सॉल्ट के ना कुछ फॉर्मूलाज दिए हुए हैं, जैसे जैसे कि लुईस इलेक्ट्रॉनिक थ्योरी, ठीक है, ब्रॉन्स्टेड एंड लॉरी थ्योरी। तो ये वाला, ये फॉर्मूला के अनुसार क्या क्या है ये आपको देखना है आरहेनियस के अनुसार में। तो ये तीन जो थ्योरी हैं उसके अनुसार में एसिड क्या होता है और बेस क्या होता है आपको ये पता होना चाहिए। उसके बाद अम्ल स्वाद में खट्टा होता है, बेस जो होता है कड़वा होता है, और सॉल्ट तो आपको पता ही है कैसा होता है। एक लाइन यहाँ पर इंपॉर्टेंट है कि कपड़े के जंग के धब्बे हटाने के लिए ऑक्सीजेलिक अम्ल का उपयोग करते हैं, तो ये लाइन देख लीजिएगा। खाना पचाने में एच सी एल अम्ल का उपयोग होता है, तो ये अम्लों के उपयोग वाला पोर्शन को जरूर देख लेंगे। तो इसमें क्या करेंगे कि एसिड वाले में आपको जो है ना ये तीन थ्योरी आपको इंपॉर्टेंट है कि इसके अनुसार एसिड कौन होता है और बेस कौन होता है। ठीक है, स्वाद में कैसा होता है ये भी इंपॉर्टेंट है, जलीय विलयन को नीला से लाल कर देता है ये भी पता होना चाहिए। प्लस ये बॉक्स वाला में कौन कौन सा एसिड होता है ये आपको पूछता है बीपीएससी, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, तो, तो इसको अच्छे से करेंगे। खास करके ये अम्लों का उपयोग वाला जो होगा वो बढ़िया से इसको देखेंगे। ठीक है, अब आता है एक्वारेगिया। एक्वारेगिया भी वही है कि एक्वारेगिया में होता क्या क्या है, तो सांद्र हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है और सांद्र नाइट्रिक अम्ल होता है। ठीक है, कौन से अनुपात में होता है, थ्री इस टू वन में होता है, ये पूछा हुआ क्वेश्चन है, हर एक बार पूछता है। तो एसिड और बेस को अच्छे से पढ़ेंगे। यहाँ पर देखिए बेसिक के कुछ उपयोग, यहाँ पर देखिए बेस के कुछ उपयोग लिखे हुए हैं, सी ए ओ एच टू, ठीक है, इसके उपयोग लिखे हुए, कास्टिक सोडा के लिखे हुए, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया। तो सबसे पहली बात तो कि मिल्क ऑफ मैग्नीशिया कहते हैं किसको, ये पता होना चाहिए आपका, और इसका उपयोग क्या होता है वो पता होना चाहिए। ठीक है, कास्टिक सोडा कहते हैं किसको और इसका फॉर्मूला क्या होता है, इसका उपयोग क्या होता है, तो अच्छे से पढ़ेंगे उपयोग अम्ल और बेस में से। अब यहाँ पर ये वाला बॉक्स है पीएच वैल्यू, तो इसमें देखिए दूध का याद कर लीजिएगा, मूत्र का याद कर लीजिएगा, शराब, सिकर, सिरका, नींबू, इन सब का पूछता है। तो ये वाला बॉक्स जो है ना आपको अच्छे से याद होना चाहिए, समझ गए। प्लस पीएच वैल्यू क्या होता है, तो, तो देखिए ऑप्शन में वन टू थ्री फोर तो होता ही है, बीपीएससी में एक पांचवा ऑप्शन भी होता है ई, जिसके टैकल करने के लिए अलग से एक strategy बनानी पड़ेगी, मैं बताऊंगा। और साइंस में इसमें अक्सर कंफ्यूज कर जाते हैं, तो साइंस के जब भी आप क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो उसमें हर एक ऑप्शन को तो उसमें हर एक ऑप्शन को आप बारीकी से देखेंगे कि कहीं ये तो नहीं, कहीं ये तो नहीं, कहीं ये तो नहीं। ठीक है, तो सबसे ज़्यादा ई नंबर के जो क्वेश्चन होते हैं वो साइंस और हिस्ट्री में ही पाए जाते हैं, इसलिए ध्यान से इसमें टिक करेंगे। बाकी मैं अलग से वीडियो बना के बताऊंगा कि ई ऑप्शन को कैसे टैकल करते हैं। बिलियन वाला पार्ट को आप नेग्लेक्ट कर सकते हैं, बहुत सारा चीज़ दिया हुआ है, लेकिन उतना ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है, बस ये वाला आपको पता होना चाहिए, ये वाला बॉक्स आपको पता होना चाहिए। ठीक है, संतृप्त विलयन क्या होता है, असंतृप्त विलयन क्या होता है, अति संतृप्त क्या होता है, ये थोड़ा पता होना चाहिए। संतृप्त मतलब क्या होता है, संतुष्ट है, मतलब उसमें और जोड़ा नहीं जा सकता है। ठीक है, तो अधिकतम मात्रा घुली हुई है, समझ गए? असंतृप्त मतलब असंतुष्ट है, उसको और चाहिए तो और मिला दीजिएगा तो असंतृप्त हो जाएगा। अति संतृप्त हुआ मतलब बहुत ज़्यादा, मतलब खा लिया, खा करके उसका पेट भर गया है, तो इसमें क्या होगा कि अब आवश्यकता से अधिक हो गई है भैया और हमको नहीं चाहिए, तो ये अति संतृप्त हुआ, अति संतुष्ट हुआ। तो इस तरह से चीज़ों को आप अगर मिला के पढ़ेंगे ना, आसानी से याद हो जाएगा। और विलयन क्या होता है, मिला देना, एक दूसरे में मिला देना, जैसे नमक और पानी का घोल मिलाते हैं ना, तो वो आपका विलयन हो गया। तो क्या होता है, अगर आपका जो है पानी में अगर नमक आप प्रॉपर डालें अपने टेस्ट के अनुसार में, ठीक है ना, तो वह संतृप्त विलयन हो गया। अगर आपको नमक कम है मतलब और ज़्यादा डालना चाहिए तो वो आपका असंतृप्त हुआ, और बहुत ज़्यादा नमक डाल दिए तो उसको बोलते हैं अति संतृप्त विलयन, ठीक है। तो इस तरह से आपको यहाँ रिलेट, तो इस तरह से रिलेट करके आप अगर पढ़ेंगे तो साइंस भी इंटरेस्टिंग लगेगा आपको, इतना ज़्यादा बोरिंग है नहीं। वैसे मेरा कहने का मतलब, मेरा समझाने का मतलब बस आपकी हेल्प करना है। फिर देखिए विलयन पर ताप का प्रभाव ये थोड़ा देख लीजिएगा, दाब का प्रभाव ये थोड़ा देख लीजिएगा, ठीक है, और ज़्यादा इसको आप छोड़ सकते हैं। अब है परिक्षेपण, तो इसमें जो है आपका सस्पेंशन नहीं पूछता है, कोलाइड पूछता है कि कोलाइड क्या होता है, ठीक है। और डिस्पर्सन का मतलब क्या होता है, डिस्पर्सन का मतलब छितराना होता है, समझ गए, सीधा मतलब छितराना होता है। तो छितरा दिए अगर किसी चीज़ में तो उसको परिक्षेपण बोलते हैं। कोई चीज़ में अगर कोई चीज़ को डाल दिए तो उसको बोल दिए परिक्षेपण, ठीक है। तो कोलाइडी, सस्पेंशन, डिस्पर्सन ये सब उसी के उदाहरण है। और इसका देखिए यहाँ पर कोलाइडी का यहाँ पर एग्जाम्पल दिया हुआ है, कोलाइडी का यहाँ पर एग्जाम्पल दिया हुआ है दूध, गोंद, रक्त, स्याही। तो इसको अच्छे से पढ़ेंगे, एग्जाम्पल को याद रखेंगे क्या कैसा है, कोलाइडी विलयन है ये, ठीक है। और ये वाला कैसा है, सस्पेंशन विलयन है ये। नली का गंदा पानी, वायु में धुआं, तो ये सब सस्पेंशन का मतलब हवा है ना ऊपर में, और उसमें अगर पॉल्यूशन मिल गया तो क्या हो गया, ये लटका हुआ है ना उसमें, समझ गए, तो ये हुआ। अब दूध में है, दूध तो पूरी तरह से घुला हुआ होता है ना, गोंद होता है, उसमें से क्या जो मिला हुआ है उसको आप अलग कर सकते नहीं कर सकते, तो ये कोलाइडी विलयन हो गया, ठीक है। स्याही में, स्याही में जो है आपका ये अलग कर सकते नहीं कर सकते, तो ये हो गया कोलाइडी विलयन हो गया। तो ठीक है, तो इसमें आपको ये इस तरह से पता होना चाहिए, सोल, जेल, एरोसेल, ये पता होना चाहिए क्या होता है। पायस, पायस क्या होता है, तो दूध एक पायस भी है आपका, है ना, दूध एक प्राकृतिक पायस है, प्लस ये कोलाइडी विलयन भी है, तो ये आपको याद होना चाहिए, समझ गए। झाग, झाग किसका परिक्षेपण होता है, तो द्रव में गैस का परिक्षेपण होता है। ट्रू सॉल्यूशन क्या होता है, तो इसका आकार अगर इतना है ना, तो ट्रू सॉल्यूशन मतलब ये जो होता है आपका फिल्टर जो होता है, फिल्टर पेपर, उसके आर पार नहीं जा सकता है, छान नहीं सकते, तो ट्रू सॉल्यूशन उसको कहते हैं, ठीक है ना। और देखिए अब डायलिसिस बोलते हैं, तो कोलाइडी विलयन को वास्तविक विलयन से पृथक करने की प्रक्रिया को अपोहन कहते हैं, डायलिसिस कहते हैं इसको। ब्राउनी मूवमेंट क्या हुआ कि आप मान लीजिए कि ये आपका एक विलयन है, है ना, तो विलयन में जो होगा इसका जो तत्व, इसका जो अणु होगा, उसका जो घूमना होगा वो कहीं भी घूम सकता है, लेकिन घूमेगा कहाँ तक, जहाँ तक ये एक बर्तन का जो आकार है वहीं तक घूमेगा ना, तो इधर उधर कहीं भी भाग सकता है, इसमें कोई पैटर्न नहीं होता कि इधर भागेगा इधर भागेगा, है ना। तो इसको बोलते हैं ब्राउनी मूवमेंट। तो कोलाइडी विलयन के कण लगातार इधर उधर भागते रहते हैं, इसको ब्राउनी गति कहते हैं, ठीक है। और ये कोलाइडी कणों की प्रकृति पर निर्भर नहीं करती है तथा माध्यम की श्यानता जितनी कम होती है, ताप जितना अधिक होता है उसकी गति उतनी ही अधिक होती है। अब यहाँ पर दो टर्म आए, माध्यम की श्यानता। श्यानता का मतलब क्या होता है, कितना गाढ़ा है वो। तो कोई गाढ़ा चीज में अगर आप कोई चीज फेंकेंगे, मान लीजिए कि यहाँ पर मरकरी डाल दिए हैं, है ना, या फिर दलदल वाला समझते होंगे ना, दलदल में आदमी जो है धीरे धीरे धंसता है ना, तो ये आपका जो हो गया श्यानता इसकी बहुत ज़्यादा होती है, समझ गए ना। तो श्यानता इसकी बहुत ज़्यादा होती है, समझ गए। और ताप क्या होगा, ताप करेंगे तो क्या होगा, पतला होगा ना घोल, ये चीज़ है ना। तो ताप जितना अधिक होगा वो उतना ही पतला होगा, इसका मतलब वो उतना ही पतला होगा तो गति जो होगी उतनी ज़्यादा होगी। तो इस तरह से रिलेट करके पढ़ेंगे ना, आसान से लगती जाएगी, ठीक है। टिंडल प्रभाव देख लीजिएगा। टिंडल प्रभाव क्या होता है कि जब किसी कोलाइडी विलयन में तीव्र प्रकाश गुजरता है ना, तो उसके लंबवत रखे सूक्ष्मदर्शी से देखते पर जो कोलाइडी कण होंगे वो काली पृष्ठभूमि में आलपिन की नोक की भांति चमकते हैं। तो चमकना याद रखिएगा, इसको बोलते हैं टिंडल प्रभाव, ठीक है। और ये किसमें होता है, कोलाइडी विलयन में होता है, ये याद रखिएगा, ठीक है ना। अब चलिए यहाँ पर वास्तविक विलयन और कोलाइडी विलयन में अंतर दिया हुआ है, याद करने की जरूरत नहीं है, फालतू है। तो अब देखिए यहाँ पर है बफर विलयन। बफर विलयन का सिर्फ एक लाइन इंपॉर्टेंट है, सोडियम एसीटेट और एसिटिक अम्ल का मिश्रण एक प्रभावी बफर होता है। बफर के नाम से आपको अंदाजा हो गया होगा कि बफर मतलब क्या होता है, जैसे कि यहाँ पर इंडिया है, बीच में आपका नेपाल आ जाता है और ये चाइना आ जाता है। तो ये जो ये नेपाल वाला है ना, नेपाल वाले को चाइना से भी बना के रखना पड़ेगा और इंडिया से भी बना के रखना पड़ेगा। अगर गड़बड़ कर दिया ना तो फिर तो झगड़ा होना शुरू है। तो यही बफर विलयन का भी काम होता है। ये क्या करता है कि जो कि अम्ल एवं क्षार की साधारण मात्राओं को अपनी जो अम्लता और क्षारता होती है उसमें परिवर्तन किए बगैर अवशोषित कर लेता है, उसको बफर विलयन कहते हैं। तो वही नेपाल वाला कॉन्सेप्ट है। तो अब आता है कार्बन एंड इसके यौगिक, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये आपका, और इसको आप अच्छे से पढ़ेंगे, लाइन बाय लाइन पढ़ेंगे, इसमें मैं ज़्यादा चीज़ें छाटूंगा नहीं, ठीक है। इसके अपरूप देख लीजिएगा, हीरा और ग्रेफाइट होता है, ठीक है। हीरा के जो यहाँ पर प्रमुख गुण है, गुण को याद करने की जरूरत नहीं, बस इतना पता होना चाहिए कि दुनिया का सबसे कठोर पदार्थ है, ठीक है ना। और ये शुद्ध हीरा जो होगा वो पारदर्शक होगा और रंगहीन होगा। काला हीरा को हम लोग बोट कहते हैं और शीशा काटने में उसका उपयोग होता है। तो ये ग्रेफाइट का गुण क्या होता है, तो जो पेंसिल में जो, जो नोकी होता है ना, वो ग्रेफाइट का ही बना हुआ होता है, इसे लिखने के रूप में काम देते हैं। तो इसका उपयोग देख लीजिएगा, पेंसिल बनाने में, परमाणु भट्टी में, इलेक्ट्रॉड के रूप में, कार्बन आर्क बनाने में, ये आपको पता होना चाहिए। फिर यहाँ पर ये देखिए इसका हाइब्रिडाइजेशन यानी संकरण, ये इस तरह से। तो हीरा में क्या होता है, एस पी थ्री है, दोनों कार्बन का ही अपरूप है, है ना, अलग अलग रूप है। तो यहाँ पर जो है इसका लेकिन हाइब्रिडाइजेशन अलग अलग होता है, इसी को बोलते हैं समरूपता, और इसीलिए ये कार्बन के अपरूप हैं, ठीक है। अब आता है हाइड्रोकार्बन, बढ़िया से पढ़ेंगे। सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, इसमें क्या होता है, सिंगल बॉन्ड होता है, ठीक है, सिंगल बॉन्ड होगा। जैसे इसको बोलते हैं अल्केन। अल्केन का फॉर्मूला होता है C N H two N plus two, समझ गए? और एन मतलब कि कार्बन की संख्या, और C one C two C three को आपको पता होना चाहिए। अब देखिए जो नॉन बैकग्राउंड के होंगे ना, उनको थोड़ा सा तकलीफ हो जाएगा, क्योंकि कार्बन को क्या कहते हैं, ये कार्बनों की नंबर जितना जितना ज़्यादा होगा, जैसे कि कार्बन पाँच है तो पेंटेन कहला जाएगा ये, क्योंकि ये अल्केन है तो पेंट लगेगा और इसमें एन लगेगा तो पेंटेन हो जाएगा, ठीक है। अगर एक है तो मीथेन होगा, दो है तो इथेन होगा, कार्बन अगर तीन है तो प्रोपेन होगा, चार है तो ब्यूटेन होगा, पाँच है तो पेंटेन होगा। तो इतना आपको पता करना पड़ेगा, थोड़ी सी आप इसमें मेहनत करनी पड़ेगी। उसके बाद आपका असंतृप्त हाइड्रोकार्बन, इसमें क्या होता है, डबल बॉन्ड भी होता है और एक ट्रिपल बॉन्ड भी होता है, है ना। तो ये दो चीज़ होता है, डबल बॉन्ड वाले को बोलते हैं अल्कीन और ट्रिपल बॉन्ड वाले को बोलते हैं अल्काइन। तो इनका जो डबल बॉन्ड वाले का फॉर्मूला होता है C H N H two N होता है और इसका होता है C N H two N minus two. तो अल्केन, अल्कीन और अल्काइन का जो फॉर्मूला है ना वो आपको याद होना चाहिए, ये वाला पूछा गया है फॉर्मूला से, ये तीनों फॉर्मूला, ठीक है। तो ये फॉर्मूला से पूछा गया है। अब है इसका आपका बेंजीन, तो बेंजीन एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन, तो एरो बेंजीन इस तरह का उदाहरण होता है। अब है आइसोमेरिज्म। आइसोमेरिज्म का क्या मतलब होता है कि जब दो या दो से अधिक यौगिकों के अणुसूत्र समान होंगे लेकिन उनके गुणों में अंतर होगा। अणुसूत्र समान है मतलब फिजिकल प्रॉपर्टी सेम होगा, गुणों में अंतर मतलब केमिकल प्रॉपर्टी अलग होगा, तो इसको आइसोमेरिज्म कहा जाता है। ये बस आपको पता होना चाहिए। बहुलीकरण पॉलीमराइजेशन, तो छोटा को बड़ा करना पॉलीमराइजेशन कहते हैं, ठीक है ना। एक ही यौगिक के दो या अधिक अणुओं को आपस में जोड़ जोड़ के जोड़ जोड़ के बड़ा बना देते हैं तो उसको बोलते हैं बहुलीकरण, ठीक है। पॉलीमर में अब इसका एग्जाम्पल आता है आपका प्लास्टिक है, ठीक है। प्लास्टिक में भी आपका स्टार्च, सेलुलोज, ये थर्मोप्लास्टिक है, पॉलीथीन है, पॉलीस्टाइरीन है, पॉलीविनाइल क्लोराइड है, ये सब आपको अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। थर्मोसेटिंग में क्या अंतर होता है, थर्मोप्लास्ट में क्या अंतर होता है, प्राकृतिक रबर किसका बहुलक है, तो ये आपको पता होना चाहिए, आइसोप्रीन का बहुलक होता है। तो कार्बन वाला आप अच्छे से पढ़ेंगे। रासायनिक रेशे में नायलॉन, तो इतना ज़्यादा दिया हुआ है, बस बेसिक बेसिक चीज़ें यहाँ से पढ़ करके निकल लेना है। अब देखिए ये वाला बॉस वाला, तो इसमें क्या होता है कि जैसे कि हम लोग तेल के कुएं से तेल निकालते हैं ना, तो उसमें तेल ही खाली पेट्रोल और डीजल ही नहीं होता, बहुत सारा चीज़ होता है, सबको अलग अलग करना पड़ता है। अलग कैसे करेंगे, अलग अलग टेम्परेचर पे करेंगे, ठीक है। जब टेम्परेचर घटाते बढ़ाते जाएंगे ना तो अपने आप जो वहाँ से पेट्रोल डीजल केरोसिन ये सब निकलते हुए चला जाएगा। लास्ट में बचता है खाली क्या, कोल टार बचता है, है ना। तो ये आपको इस तरह से पूरा याद करने की ज़रूरत नहीं है, ना ही ये वाला और ना ही ये वाला। थोड़ा थोड़ा देख लेंगे कि प्राकृतिक जो कम वाला है उसको याद कर लेंगे, अदरवाइज ये पूरा याद करने की ज़रूरत नहीं है। आपको एग्जाम्पल भी आपको याद होगा ही कि प्राकृतिक गैस का किस में इस्तेमाल करते हैं, लेकिन ये आपको किस विधि द्वारा अलग किया जाता है, तो प्रभाजी आसवन द्वारा अलग किया जाता है, ये आपको पता होना चाहिए।
बाकी इसमें देख लेंगे थोड़ा थोड़ा, लेकिन ये टेम्परेचर और कार्बन का रेंज याद करने की जरूरत नहीं है। और कोल्टार जो हुआ अवशेष हुआ, मतलब सब कुछ निकाल लेने के बाद जो लास्ट में बच गया उसको बोलते हैं कोल्टार, जिससे कि रोड बनता है आपका, ठीक है। अब आता है ईंधन। ईंधन में भी इंपॉर्टेंट कई सारे चीज़ है, जैसे ऑक्टेन नंबर होता है, अच्छा ईंधन में क्या गुण होना चाहिए, ठीक है। फिर उसमें कोयला का वर्गीकरण होता है, कोयला के टाइप होते हैं जैसे पीट, लिग्नाइट, बिटुमिनस, एंथ्रासाइट। सबसे अच्छा कोयला कौन सा है, सबसे ज़्यादा कार्बन की मात्रा किसमें होती है, सबसे ज़्यादा धुआं किसमें निकलता है, तो ये वाला कोयला के टाइप को आप देख लेंगे, ठीक है। गैसियस फ्यूल, प्राकृतिक गैस, गोबर गैस, प्रोड्यूसर गैस में क्या क्या होता है, जैसे प्रोड्यूसर गैस में क्या क्या होता है, मुख्यतः कार्बन मोनोऑक्साइड ईंधन होता है इसमें, है ना। और गोबर गैस में क्या होता है, तो ये तो आपको पता ही है, गोबर गैस में गीला गोबर होगा, सड़ने के ये वाला चीज़ होगा। फिर जल गैस में क्या होता है, तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ हाइड्रोजन होगा, कार्बन मोनोऑक्साइड होगा, कार्बन डाइऑक्साइड होगा। तो बेसिकली इसमें हाइड्रोजन होगा और कार्बन मोनोऑक्साइड होगा, यानी कि एच टू और सी ओ होगा। तो ये हो गया आपका जल गैस। और प्रोड्यूसर गैस में क्या होता है, प्रोड्यूसर गैस में होता है नाइट्रोजन और कार्बन मोनोऑक्साइड होता है, ठीक है। तो एन टू और सी ओ। और जल गैस में क्या होता है, H two plus C O होता है, है ना। तो ये डिफरेंस आपको पता होना चाहिए। तो अब आता है धातुएं। धातुओं में आप देख लेना है, अच्छे से इसको पढ़ना है कि चांदी, तांबा, एल्युमिनियम और टंगस्टन इस तरह से दिया हुआ था। क्या दिया हुआ है ये, तो ये विद्युत चालकता का घटता हुआ क्रम दिया गया है। तो सबसे ज़्यादा विद्युत चालकता किसमें होती है, चांदी में होती है। ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अब सीसा की जो उष्मीय और विद्युत चालकता जो सबसे कम होती है, ये भी पूछा हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। और धातुओं की जो ऑक्साइड की प्रकृति है वो क्षारीय होती है, मतलब कि बेसिक होती है, ठीक है। और यहाँ पर अपवाद लिखा हुआ है, तो धातुओं को आपको बढ़िया से देख लेना है। ये वाला डायग्राम उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, दिमाग लगाने की ज़रूरत इसमें नहीं है। अब देखिए यहाँ पर धातुओं को जो है ना, जैसे कि हम लोग निकालते हैं, तो मान लीजिए कि लोहा है निकाल रहे हैं, तो लोहा थोड़ी ना मिलता है धरती के नीचे में, तो जो मिलता है जिसमें लोहा होगा उसको बोलते हैं अयस्क, है ना। अब अयस्क से हम लोग लोहा निकालेंगे तो उसको बोलते हैं कि उसका निष्कासन प्रक्रिया बोलते हैं, ठीक है। तो इसको बोलते हैं मेटालर्जी, ठीक है। अब अयस्क में जो होगा बहुत सारे गंदगी भी होगा लोहा के अलावा, तो उसको बोलते हैं गैंग। तो अब गंदगी को निकालने के लिए हम लोग उसको साबुन और सर्फ मिलाएंगे ना उसमें साफ करने के लिए कपड़ा को, तो उसको बोलते हैं फ्लास्क, ठीक है। तो ये जो गंदगी को हटाने के लिए मिलाएंगे बाहर से उसको बोलते हैं फ्लास्क, ठीक है। अब गैंग और फ्लास्क जो मिल करके नली में बह जाएगा ना, नाली में बह जाएगा ना, उसको बोलते हैं धातुमल, ठीक है। तो धातुमल इस तरह से आप रिलेट करके पढ़ सकते हैं, ठीक है। भर्जन में किसको अलग करते हैं, कैंसलेशन के द्वारा किसको अलग करते हैं, स्मेल्टिंग के द्वारा किसको अलग करते हैं, थोड़ा थोड़ा देख लेंगे इसमें, ठीक। अच्छा, अब ये देखिए ये टेबल, ये है धातुओं की क्रियाशीलता के बारे में लिखा हुआ है, है ना, कि कौन सबसे ज़्यादा क्रियाशील है और कौन सबसे कम क्रियाशील है। तो सोना सबसे कम क्रियाशील है और पोटेशियम सबसे ज़्यादा क्रियाशील है। कहीं सोडियम मत मार दीजिएगा, ठीक है। सोडियम पे बहुत बवाल हुआ था, मैट्रिक में एक टॉपर था, गलती से सोडियम बोल दिया था, पकड़ के उसका उल्लू बना दिया गया था, समझ गए।
रिजल्ट भी कैंसिल हो गया था। तो सोडियम नहीं मारिएगा, कंफ्यूज नहीं कीजिएगा इसमें, चांदी नहीं मार दीजिएगा। चांदी की विद्युत चालकता सबसे अधिक होती है, लेकिन सबसे क्रियाशील जो कम होता है वो सोना होता है। तो ये टेबल आपको इंपॉर्टेंट है, सभी चीज़ें यहाँ पर इंपॉर्टेंट नहीं है, तो इसको सभी चीज़ें यहाँ पर याद करने की जरूरत नहीं है, बस सबसे ज़्यादा क्रियाशील कौन है और सबसे कम क्रियाशील कौन है, ठीक है। कंपैरिजन अगर आप देख लेते हैं, जैसे पूछा कि सोडियम और पोटेशियम में सबसे क्रियाशील कौन है, तो, तो पोटेशियम होगा, ठीक है। तो इस तरह से संचालन, संचालन क्या होता है? जंग लगना होता है, कोरोजन होता है। कोरोजन को कैसे हटाएंगे, क्या हटाने के लिए करते हैं हम लोग, ये सब चीज़ें यहाँ पर पढ़नी है, तो इसको देखेंगे। फिर ठीक है, जंग से बचाने के लिए उस पर जस्ता का लेप लगाते हैं, इसको क्या बोलते हैं? तो यशदा लेपन बोलते हैं इसको। तो इस तरह से धातुओं वाला चैप्टर को पढ़ लेना है। अब देखिए धातुओं से संबंधित विविध तथ्य हैं यहाँ पर, है ना। तो इसमें जो तथ्य दिए हुए हैं ना, एक एक चीज को बढ़िया तरीके से पूछेंगे, कई बार क्वेश्चन यहाँ से पूछ देता है। जैसे ये वाला पूछा हुआ है कि आतशबाजी के दौरान जो है ना लाल चटक रंग जो होता है वो किसके कारण होता है? स्ट्रॉन्शियम के कारण होता है। तो ये सारी चीज़ें पूछती है, देखने में बोरिंग लग सकता है, लेकिन आपको एक एक लाइन इसमें पढ़ के जाना है। इसी तरह से जिंक फॉस्फाइड का उपयोग जो है चूहा विष के रूप में करते हैं। सिल्वर क्लोराइड को हॉर्न सिल्वर करते हैं, तो हॉर्न सिल्वर का फॉर्मूला क्या होता है? सिल्वर क्लोराइड होता है, ये पूछती है आपको, ठीक है। फिर आपका अंडा खाना वर्जित क्यों होता है चांदी के चम्मच में, तो ये वाला आपको पूछती है। फिर ना कृत्रिम वर्षा करवाने के लिए किसका इस्तेमाल करते हैं, तो इस तरह से पूछती है। प्लेटिनम को सफ़ेद सोना कहते हैं, तो ये इस तरह से पूछती है। तो धातुओं वाला जो विविध तत्व है उसको पूरा पढ़ना है, अच्छे तरह से पढ़ना है। अब देखिए ये वाला टेबल, ये वाला टेबल याद नहीं होगा, इसको विविध तत्व से ही कंप्लीट कर लेंगे, ये फॉर्मूला में दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। बस मोटा मोटी आपको किसका अयस्क पता होना चाहिए, तो सोडियम का देख लीजिएगा, चूंकि ये पहले नंबर पे आता है और कई बार बीपीएससी जो क्वेश्चन सेट करने वाली होती है वो पहले चीज़ों को देख करके पूछ देती है। जैसे बोरेक्स, बोरेक्स किसका है, तो सोडियम का है, ठीक है। तो इस तरह से पूछती है। एल्युमिनियम का पता ही होगा, ज्योग्राफी में भी पढ़ते हैं, बॉक्साइट होता है। पोटेशियम का भी पता होगा, कार्नेलाइट होती है। मैग्नीशियम का भी पता होगा, मैग्नेसाइट होती है, डोलोमाइट होती है। तो इस तरह से मोटा मोटी आप एक दो जो कि आपको आसानी, तो एक दो जो कि आप आसानी से पढ़ सकते हैं उसको पता कर लीजिएगा। जैसे कैल्शियम का जिप्सम होता है, जिप्सम का फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, जिप्सम का फॉर्मूला पूछा जाता है, तो जिप्सम का फॉर्मूला यहाँ से देख लीजिएगा, ठीक है। उसके अलावा स्ट्रॉन्शियम जरूरत नहीं है, पूछता नहीं है। तांबा का पूछ लीजिएगा, तांबा तो फेमस है ना, तो तांबा का ये क्या होता है और इसका फॉर्मूला क्या होता है, ये वाला देख लीजिएगा। सिल्वर में, सिल्वर में जो है आपका हॉर्न सिल्वर का फॉर्मूला क्या होता है ये देख लीजिएगा, ए जी सी एल होता है। ये वाला याद होगा भी नहीं, करने की जरूरत है भी नहीं। सोना, सोना में जो है आपका इसका फॉर्म सिंबल क्या होता है, ए यू होता है। सिल्वर का क्या होता है सिंबल, ए जी होता है। तो ये सिंबल भी आपको ध्यान में रखना है। कई बार बेसिक बेसिक क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं और ट्यूटर तो समझते हैं तो और टीचर तो समझते हैं कि उनको बेसिक तो पता ही होगा, लेकिन कई बार स्टूडेंट उसी में गलती कर देते हैं, तो कंफ्यूज नहीं करना है। बेराइट है, बेराइट आप अंदाजा लगा सकते हैं बेरियम का होगा। जिंक है, जिंक में जो है जिंक ब्लेंडे पूछता है आपका, जिंक ब्लेंड किसका है, ठीक है। तो जिंक ब्लेंड का फॉर्मूला याद कर लीजिएगा, छोटा सा है, जिंक सल्फाइड होता है इसका, जिंक सल्फेट होता है, ठीक है। इसी तरह से पारा का क्या होता है, सिनवार होता है। टीन का होता है, टीन का याद करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। कैसीटेराइट अगर याद होता है तो ठीक है, नहीं तो छोड़ दीजिएगा उसको। फिर लेड का क्या होता है, गैलेना होता है, वेरी फेमस है आपका ये वाला चीज़, ठीक है। एंटीमनी का याद नहीं करने की जरूरत है, कैडमियम की याद करने की जरूरत नहीं है, बिस्मथ का याद करने की जरूरत नहीं है। लोहा वेरी इंपॉर्टेंट, और इसका फॉर्मूला भी आपको याद होना चाहिए, ये खास करके हेमेटाइट और मैग्नेटाइट फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए, कंफ्यूज करता है। F E two O three है और F E two O two और F E two O two है, तो इसमें कंफ्यूज नहीं करना है। इसके अलावा जो है सभी के फॉर्मूला यहाँ से याद करने की ज़रूरत नहीं है। यूरेनियम के देख लीजिएगा, या इसके कार्नेटाइट और पिंच ब्लेंड है, वेरी फेमस पिंच ब्लेंड है, ठीक है। फॉर्मूला याद करने की ज़रूरत नहीं है, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। और बाकी सब इसमें से छोड़ सकते हैं। इसी तरह से चीज़ों को पढ़ना होता है और मैंने भी यही किया था। अब देखिए धातुएं, अधातुएं और उसके यौगिक के उपयोग पूरा याद करने जाएंगे होगा नहीं, लेकिन जो फेमस फेमस चीज़ें हैं वो आपको कर लेनी चाहिए, जैसे कि आपका ब्रोमीन, जैसे कि आपका आयोडीन, ठीक है, जैसे कि आपका हाइड्रोक्लोरिक अम्ल पूरा एकदम एक एक, क्लोरीन पूरा, सल्फ्यूरिक अम्ल पूरा एकदम, ठीक है, सल्फर डाइऑक्साइड पूरा, ये ऊपर वाला छोड़ दीजिएगा, उस सबको करने की जरूरत नहीं है। हाइड्रोजन सल्फाइड, सल्फर के उपयोग, ठीक है, ये आप पीछे भी पढ़ेंगे ना तो याद हो जाएगा, उसी को छांट के अलग कर दिया गया है। अब देखिए प्रोड्यूसर गैस मैंने बताया था N two plus C O होता है, यहाँ पर दिया हुआ है। वाटर गैस, जल gas C O plus H two होता है। इसका उपयोग कैसे करते हैं ये आपको यहाँ पर देख लेना है। तो यहाँ से उपयोग दिए हुए हैं, छाट छाट के इसमें से पढ़ेंगे। देखिए फिटकिरी, फिटकिरी का ये पूरा का पूरा फॉर्मूला तो आपको याद होगा नहीं, बस इतना पता होना चाहिए K two S O four A L two होता है, लेकिन ये पूरा फॉर्मूला याद करने बैठ जाएंगे, जरूरत नहीं है, ठीक ना, होता है गलत तो होने दीजिए। जल को शुद्ध करने में इसका इस्तेमाल करते हैं, कपड़ों की रंगाई में इस्तेमाल करते हैं, चमड़े के उपयोग में, चमड़े के उद्योग में इस्तेमाल करते हैं। ये उपयोग पता होना चाहिए आपको, फॉर्मूला याद करने की जरूरत नहीं है। एल्युमिनियम सल्फेट फॉर्मूला याद करने की जरूरत नहीं है, उपयोग देख लीजिएगा, ठीक है। इसके अलावा जो है ना ये सब जो दिया हुआ है, इसके अलावा जो है ना ये सब जो है दिया हुआ है ना, ये सब फालतू है। उजला थोथा किसको कहते हैं, पूछा गया क्वेश्चन है, जिंक सल्फेट को पूछते हैं, ठीक है, तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। नीला थोथा किसको कहते हैं, प्लास्टर ऑफ पेरिस का फॉर्मूला क्या है, ये इंपॉर्टेंट है। ब्लीचिंग पाउडर का फॉर्मूला क्या होता है, ये इंपॉर्टेंट है। कैल्शियम कार्बाइड का फॉर्मूला क्या होता है, ये इंपॉर्टेंट है। तो ये चीज़ें आपको पूछेगी। फिर देखिए मलहम बनाने में किसका इस्तेमाल करते हैं, जिंक ऑक्साइड का करते हैं। ये आप विविध तत्व में भी पढ़े होंगे, बस उसी को छांट करके यहाँ से अलग कर दिया गया। जिंक क्लोराइड का इस्तेमाल किसमें करते हैं, तो यहाँ पर जो है टेक्सटाइल उद्योग में करते हैं। तो उपयोग देख लीजिएगा, फॉर्मूला जिसका याद कर सकते हैं कीजिएगा। कुछ कुछ इंपॉर्टेंट थी मैंने आपको बता दी। Calcium carbonate very important, calcium sulphate, gypsum very important, formula के साथ याद करेंगे इसको, ठीक है। कैल्शियम ये तो पता ही है, इसको पढ़ लेना है।
अब आपका आता है मैग्नीशियम। मैग्नीशियम जो है नीला थोथा। अब आता है आपका नीला थोथा। नीला थोथा का फॉर्मूला आपको थोथा वाला जो इंपॉर्टेंट होगा ना, वो थोथा याद कर लीजिएगा, ठीक है। थोथा में गलती मत कीजिएगा, नीला सफ़ेद इस सब में कंफ्यूज नहीं कीजिएगा। हरा थोथा भी होता है आपका, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया भी होता है, प्लास्टर ऑफ पेरिस भी होता है, जिप्सम होता है, कैल्शियम कार्बाइड होता है, कैल्शियम कार्बोनेट होता है, कास्टिक सोडा होता है, है ना, तो कास्टिक पोटास होता है। इस सब के फॉर्मूला को एकदम से याद करके जाइएगा, कंफ्यूज करेंगे बीपीएससी कंफ्यूज कर देगी आपको। भारी जल, भारी जल का फॉर्मूला भी याद होना चाहिए, प्लस इसका उपयोग भी याद होना चाहिए, ठीक है। सोडियम कार्बोनेट, धोने वाला सोडा, ठीक है, सोडियम बाइकार्बोनेट फॉर्मूला भी याद होना चाहिए, ये जो है खाने वाला सोडा, तो इसका उपयोग भी और फॉर्मूला भी। पोटेशियम परमैंगनेट, इसका जो है ये फॉर्मूला भी याद होना चाहिए। अभी ये वाला बॉक्स है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, छोड़ दीजिएगा इसको, ठीक है, बेकार में माथा खराब करेंगे, कितना चीज़ याद करेंगे, याद होगा तो होगा, नहीं होगा तो छोड़ दीजिएगा, ठीक है। तो इसमें जो है पीतल, कांसा, ठीक है ना, और एक वो आता है आपका रोल्ड गोल्ड, सुनते होंगे सस्ता वाला जो आभूषण बनता है ना वो वाला, तो रोल्ड गोल्ड। उसके अलावा यहाँ पर ज़्यादा याद करने की ज़रूरत इसको नहीं है, अगर कर पाते हैं वेरी गुड, नहीं कर पाते हैं ऊपर से तीन चार के देख लीजिएगा, या जो जो याद होता है उसको देख लीजिएगा। उपयोग देख लीजिएगा, हवाई जहाज बनाने में किसका उपयोग होता है, मैग्नेलियम का होता है। ड्यूरेलियम का इस्तेमाल किसमें होता है, तो रसोई के सामान बर्तन बनाने में। तो बाकी नहीं भी याद होगा तो कोई ज़रूरत नहीं है याद करने की, ठीक है। अब देखिए यहाँ ये नीचे वाला इंपॉर्टेंट है आपका कि स्टेनलेस स्टील में क्या होता है, तो स्टेनलेस स्टील में खाली लोहा मार के चले आइएगा तो क्रोमियम और निकेल होता है, ठीक है ना। टंगस्टन स्टील में क्या होता है, टंगस्टन होता है, क्रोमियम होता है और कुछ वेनेडियम युक्त इस्पात होता है। सिलिकॉन स्टील में क्या होता है, तो सिलिकॉन तो होगा ही है, है ना, और प्लस स्टील होगा। तो स्टील का मतलब क्या हुआ, तो स्टील में देखिए स्टील और स्टेनलेस स्टील दोनों में अलग है। लोहा और कार्बन के मिश्र धातु को इस्पात कहते हैं, स्टील कहते हैं, और स्टेनलेस स्टील जो होता है उसमें क्रोमियम और निकेल मिला देते हैं, ठीक है, ये अंतर होता है। ये वाला लाइन देख लीजिएगा, यहाँ पर एक छूट गया था कि सोल्डर में क्या क्या मिला होता है, लेड और टिन मिला होता है, वेरी इंपॉर्टेंट, कई बार क्वेश्चन पूछा गया यहाँ से, ठीक है। कोबाल्ट इस्पात में क्या होता है, तो आपको पता है कोबाल्ट मिला देंगे। मैग्नीज इस्पात में क्या होता है ये पता है आपको, मैग्नीज मिला देंगे। लेकिन स्टेनलेस स्टील में क्या मिला देंगे ये आपको नहीं पता होगा, तो बीपीएससी यहाँ से क्वेश्चन पूछ देगी। सोल्डर में क्या मिला देंगे ये नहीं पता होगा, है ना। निकेल इस्पात में क्या होगा, निकेल होगा, आपको पता ही है। मैग्नीज में क्या होगा पता ही है। एनलिंग क्या होती है, तो एनलिंग क्या होती है ये थोड़ा देख लीजिएगा कि उच्च ताप पर गर्म करके धीरे धीरे ठंडा करते हैं, इससे क्या होता है, कठोरता घट जाती है। तो एक लाइन है, याद कर लीजिएगा। अमलगम क्या होता है, ये हमेशा पारा इसमें एक रहेगा, तो पारा के मिश्र धातु को अमलगम कहते हैं, ठीक है। और निम्न धातु अमलगम नहीं बनाती है, लोहा, प्लेटिनियम, कोबाल्ट, निकेल, टंगस्टन। उसके बाद आपका अधातुएँ, अधातुओं में भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, और इसमें जो है आपको ये वाला नंबर याद होना चाहिए कि इसमें ग्यारह गैस होती है, एक द्रव होता है और शेष दस ठोस होता है। तो जो एक द्रव है वो कौन है, तो वो ब्रोमीन है।
ठीक है, ये लाइन इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा धातुओं के गुण देख लीजिएगा, यहाँ पर हाइड्रोजन है। अब इसमें अस्थायी कठोरता, स्थायी कठोरता, इसको कैसे अलग करते हैं, कैसे दूर करते हैं, परमानेंट कैसे दूर करते हैं, टेम्पोररी बेसिस पे दूर कैसे करते हैं, ये सब इसमें से इंपॉर्टेंट है। ऑक्सीजन के तीन समस्थानिक होते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। फिर उसी तरह से सल्फर है, सल्फर से सल्फ्यूरिक अम्ल बनेगा, सल्फ्यूरिक अम्ल का उपयोग क्या होता है, ये इंपॉर्टेंट है आपका, है ना। तो नाइट्रोजन क्या होता है, नाइट्रोजन के उपयोग क्या होते हैं, ये यहाँ से, नाइट्रोजन के यौगिक है अमोनिया, अमोनिया का उपयोग इंपॉर्टेंट है यहाँ से, ठीक है। फोटोकेमिकल स्मॉग, फोटोकेमिकल स्मॉग जो होता है इसका रंग कैसा होता है ये भी आपको पता होना चाहिए, कैसा होता है, भूरा रंग का होता है, ठीक है ना, तो ये पता होना चाहिए। प्लस फोटोकेमिकल गैस में, प्लस फोटोकेमिकल स्मॉग में क्या होता है ये देख लीजिएगा। फास्फोरस जो है वो अपरूप प्रदर्शित करती है, इससे जो है आपको डीएनए में उपस्थित रहता है, है ना, फास्फोरस, तो श्वेत, लाल और काला, ठीक है। हैलोजन, हैलोजन मतलब फ्लोरीन क्लोरीन वाला चीज़, तो ये हैलोजन का नाम आपको पता होना चाहिए। साथ में यहाँ पर ब्रोमीन के कुछ उपयोग दिए हुए, क्लोरीन के कुछ उपयोग दिए हुए हैं, ये आप देख लीजिएगा, ठीक है। Noble gas, helium, neon, argon, krypton, radon, xenon, radon, ये सब जो होता है वो सब चीज़ तो यहाँ से देख लेना है। अब है मानव निर्मित पदार्थ सीमेंट, सीमेंट किससे बनाते हैं ये बस खाली देख लीजिएगा, चूना पत्थर, ठीक है, और सेल के साथ खूब गर्म करके प्राप्त करके सीमेंट बनाते हैं। तो इसमें मेन चीज़ क्या है, चूना पत्थर, तो चूना पत्थर से सीमेंट बनता है। अब चूना पत्थर के जगह पर देगा खड़िया की मृतिका, तो देख लीजिएगा, है ना, तो ये हो गया। और चूना पत्थर का क्या मतलब हुआ, उसमें कैल्शियम रहेगा, कैल्शियम ऑक्साइड रहेगा आपका, ठीक है। तो सीमेंट किससे बनता है ये। अच्छा, जिप्सम का फॉर्मूला यहाँ पर देखिएगा, ये वाला चीज़ कि जिप्सम मिला देने से सीमेंट में क्या होगा, जो जमना होता है ना वो थोड़ा धीमे धीमे जमने लगता है, ठीक है। उसी तरह से यहाँ पर एक और चीज़ आता है, पोर्टलैंड सीमेंट आता है, ठीक है। तो यहाँ पर पोर्टलैंड सीमेंट के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेंगे कि ये क्या है, तो अधिक शक्तिशाली और जलरोधी है, ठीक है। कांच, कांच किससे बना होता है, तो कांच में आपका मेनली क्या होता है, सिलिका होता है और सोडियम सिलिकेट होता है। तो ये वाला तो नहीं, लेकिन ये वाला ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपका। तो सिलिका क्या है, सिलिका मतलब बालू, है ना, बालू का रूप है ये। अब देखिए कांच वाला ये फॉर्मूला है, इसका जो है ना ये उपयोग पढ़ लीजिएगा, संगठन याद करने की ज़रूरत नहीं है, उपयोग पढ़ लीजिएगा ये सब चीज़, ठीक है, कि प्रकाशीय कांच का किस में इस्तेमाल करते हैं, पोटास कांच का किसमें इस्तेमाल करते हैं। और वैसे याद कीजिएगा जो थोड़ा इंपॉर्टेंट लगे, जैसे कि कैमरे में, तो कैमरा में कौन सा लगता है आपको पता हो, फ्लिंट कांच, फ्लिंट कांच होता है, तो इस तरह से, ठीक है। प्रयोगशाला के उपकरण किससे बनाते हैं, देखिए प्रयोगशाला के उपकरण यहाँ से भी बनाते हैं, यहाँ से भी बनाते हैं और यहाँ से भी बनाते हैं, है ना। तो इसमें ऑप्शन ई हो जाएगा इस तरह से। अब आता है आपका साबुन। साबुन अच्छे से पढ़ेंगे, डिटर्जेंट अच्छे से पढ़ेंगे। डिटर्जेंट से क्वेश्चन पूछे गए हैं और ये क्या होता है, तो यहाँ पर देखिए सल्फोनेट, है ना, सल्फोनेट। तो ये आपको पता होना चाहिए। अच्छा, एक साबुन से क्वेश्चन आता है कि आपका कि कड़ा साबुन और सॉफ्ट साबुन, है ना, जैसे डव जो होता है, डव नहाते हैं ना, तो वो सॉफ्ट साबुन हो गया। तो सॉफ्ट में क्या मिलाते हैं आपको कि उच्च बसीय अम्लों के पोटेशियम लवण होते हैं। ये क्वेश्चन पूछा गया है किसी चीज़ में, किसी बार में पूछा गया है, हाल ही में चौंसठवीं पैंसठवीं में पूछा गया होगा। फिर कड़ा साबुन में क्या मिलाते हैं, सोडियम लवण मिलाते हैं। तो ये वाला आपको डिफरेंस पता होना चाहिए। अब है प्रमुख विस्फोटक, याद करने की जरूरत नहीं है, छोड़ दीजिएगा। अब है उर्वरक। उर्वरक में थोड़ा देख लीजिएगा कौन कौन से विधि से नाइट्रोजन के जो उर्वरक होते हैं, यूरिया, अमोनियम सल्फेट, इनको किन किन विधि से द्वारा मिलाए जाते हैं, किन किन विधि से बनाया जाता है। जैसे यहाँ पर जो है ना कैटलिस्ट के सब्जेक्ट, जैसे यहाँ पर कैटलिस्ट के जो चैप्टर है उसमें यहाँ पर ये दिया हुआ है, और कौन कौन से कैटलिस्ट इसमें डाले जाते हैं, जैसे अमोनिया बनाने की हैवर विधि में। तो सबसे पहले तो ये कि अमोनिया किससे बनाते हैं, हैवर विधि से बनाते हैं। और क्या कैटलिस्ट होता है, लोहे का चूर्ण होता है। तो ये चीज़, ये बॉक्स आपको इंपॉर्टेंट है, देख लीजिएगा, ठीक है। अब लास्ट में है कुछ प्रमुख तथ्य, इसको भी आप लाइन से देख लीजिएगा, एक पेज में दिया हुआ है, और इसी के बाद आपका Chemistry खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो इतना आप अगर Chemistry में मोटा मोटी जो इंपॉर्टेंट चीज़ें थी मैंने बता दी आपको, और जितना आप कर सकते हैं कीजिए, कोशिश कीजिएगा कि उपयोग, एग्जाम्पल, ये सारी चीज़ें आप पढ़ के जाएंगे। अगर आपका साइंस बैकग्राउंड, इंजीनियरिंग बैकग्राउंड है तो मुझे बताने की ज़रूरत ही नहीं थी, लेकिन जो लोग नए नए स्टूडेंट हैं उनकी थोड़ी सी हेल्प हो गई होगी, ठीक है। तो धन्यवाद, फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था।